It's not a game, it's a rage thing.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. India में जो इंडियन गवर्नमेंट है वो 11 crypto ऐसे एक्सचेंज को चुन के निकाली है जिन्होंने टैक्स की चोरी की है। यहाँ पे ये न्यूज़ आया है और ये बहुत बड़ी न्यूज़ है क्योंकि ये जो 11 एक्सचेंज है वो बहुत बड़े बड़े एक्सचेंज हैं जिन पे इंडिया में लोग trading करते हैं। अगर आप इन जो 11 एक्सचेंज पे trading करते हैं तो ये बात क्लियर हो गई है, इन पे आपको वन परसेंट टी डी एस कटेगा। तो वन परसेंट अगर टी डी एस कटता है तो इसका मतलब गवर्नमेंट आपको ट्रेस करेगी आपने कितना crypto रखा है और आपको साल के आखिरी में तीस परसेंट का थर्टी परसेंट फ्लैट टैक्स आपको देना पड़ेगा। ये जितने भी 11 एक्सचेंज है, इंडियन गवर्नमेंट ने इन्हें ढूंढा है, इनको नोटिस भेजा है कि आपने जो टैक्स की चोरी की है टैक्स भरिए, क्योंकि आप इंडियन कंपनी हैं तो उस हिसाब से आपको टैक्स भरना होगा। और अगर हम बात करें इन जो बड़े-बड़े एक्सचेंज हैं उनका नाम मैं बताऊंगा। फिलहाल इस न्यूज़ को कवर किया है यहाँ पे कॉइन डेस्क ने और भी यहाँ पे एक दो जो न्यूज़ एजेंसी है इस न्यूज़ को कवर किया है। फिलहाल अगर हम बात करें उन एक्सचेंज का तो अभी 11 एक्सचेंज का नाम नहीं डिस्क्लोज हुआ है, लेकिन 5 ऐसे एक्सचेंज हैं जो बड़े एक्सचेंज हैं उनका नाम सामने आया है, जैसे कि wazirx हो गया, coinswitch kuber हो गया, CoinDcx हो गया, बायू कॉइन हो गया, यूनो कॉइन हो गया। ये पांच ऐसे बड़े एक्सचेंज हैं जिनका नाम सामने आया है जिन्होंने टैक्स की चोरी की है। तो wazirx, coinswitch kuber, CoinDcx, ये आप देख रहे हैं, ये तीन जो बड़े एक्सचेंज है इन पे सबसे ज़्यादा trading होती है। तो इन तीनों पे अगर आप trading करते हैं तो इसका मतलब साफ हो चुका है आपको यहाँ पे वन परसेंट टी डी एस कटने वाला है। वन परसेंट टी डी एस कटने वाला मतलब आप जो भी cryptocurrency इस एक्सचेंज पे रखे हुए होंगे गवर्नमेंट को पता होगा आपने कितने रुपए का कितना crypto खरीद रखा है। साल के आखिरी में आपको टैक्स भरना ही पड़ेगा। ये न्यूज़ बहुत बड़ी है क्योंकि हम बहुत सारे ऐसे उम्मीदें कर रहे थे जहाँ पे हमें लग रहा था कि कुछ ऐसे एक्सचेंज आएंगे जिनको गवर्नमेंट ट्रेस नहीं कर पाएगी, लेकिन मैंने पहले ही बोला था जिन जिन एक्सचेंज पे केवाईसी हो रखा होगा गवर्नमेंट उसे ट्रेस करेगी, वहाँ पे आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड लिंक है। जो लेकिन जो इंटरनेशनल एक्सचेंज हो गए अभी भी उन पे डाउट बना हुआ है, जैसे कि एक अप्रैल के बाद जब ये टैक्स लागू हो जाएगा, क्या वो रूल लाते हैं वन परसेंट टी डी एस कटता है, तब हम ये समझ जाएंगे उन पे भी आपको टैक्स लगने वाला है। लेकिन अभी जो सबसे ज़्यादा सेफ माना जा रहा है वो डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज माना जा रहा है। तो यहाँ पे आप कमेंट करके बताइएगा कौन-कौन लोग wazirx, coinswitch kuber और CoinDcx पे trading करते हैं। एक और चीज़ बता दूं, अगर किसी के मन में डाउट आ रहा होगा क्या उनका जो इन्वेस्टमेंट है वो सेफ है, तो यहाँ बता दूं उनका पैसा हंड्रेड परसेंट सेफ है, कहीं नहीं जाने वाला। ये जो न्यूज़ है ये टैक्स से रिलेटेड है, इन्होंने टैक्स की चोरी की है, उसे भरना पड़ेगा। यहाँ पे यूजर्स को कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। हाँ, लेकिन टैक्स आपको भी भरना पड़ेगा, एक अप्रैल के बाद लागू हो जाएगा। आपको साल के आखिरी में एक साल में आपने जितना भी प्रॉफिट कमाया होगा आपको फ्लैट थर्टी परसेंट टैक्स देना होगा। तो यहाँ पे जो लोग trading करते थे पूछते थे क्या wazirx, CoinDcx, coinswitch kuber पे टैक्स कटेगा, तो यहाँ पे नोटिस जाने के बाद क्लियर हो गया है कि गवर्नमेंट की नज़रों में ये सारे एक्सचेंज हैं। फिलहाल बाइनेंस का इसमें कहीं नाम नहीं है, तो यहाँ पे हम अभी भी बाइनेंस को सेफ मान रहे हैं।
तो यहाँ पे हम वेट करेंगे, देखते हैं जो इंटरनेशनल एक्सचेंज है जिसमें लोग ग्लोबली trading करते हैं, क्या वो भी सेफ रहेगा, ये हमें पता चलेगा एक अप्रैल या फिर एक जुलाई से जब ये लागू हो जाएगा। अब अगर हम बात करें bitcoin का, तो यहाँ पे कल मैंने दो सिनेरियो बताए थे, पहला और दूसरा। कल की वीडियो आप देखेंगे आपको हर चीज़ पता चलेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये पंप आने के बाद एक करेक्शन यहाँ पे देखने को मिला है। पंप आने के बाद एक छोटा सा यहाँ पे करेक्शन हुआ है। तो यहाँ पे जो सेकंड सिनेरियो है इस पे हम ज़्यादा उम्मीद करते हैं। मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा एक करेक्शन होगा, उसके बाद एक पंप, यहाँ पे एक बड़ा पंप हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोनों केस में मैंने बोला था कि आपको bitcoin में प्रॉफिट होगा, अगर करेक्शन के लिए थोड़ा सा डाउन जाएगा तो आप उदास मत होइएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको bitcoin का कल जो चार्ट बताया था उस पर बने रहिएगा। प्लस ये जो टैक्स का था मुझे लगा आपको बताना चाहिए, और क्यों ना बताया जाए, क्योंकि इस समय सबसे ज़्यादा जो लोग टैक्स के बारे में ही सोच रहे हैं, क्योंकि लोग सोच रहे हैं कि bitcoin पर हम क्या प्रॉफिट कमा लूँ, लेकिन प्रॉफिट जब कमाएंगे तो उसमें हमें टैक्स ही देना पड़ जाएगा थर्टी परसेंट का। तो यहाँ पे मैंने एक वीडियो में आपको बताया है कैसे आप थर्टी परसेंट टैक्स बचा सकते हैं, वो वीडियो आप देख सकते हैं। प्लस और भी नए नए तरीके और टेक्निक मैं बताता रहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है, आज आऊँगा किसी अच्छे टॉपिक के साथ। आप कमेंट कीजिएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।